नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Steno Guruji यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे BSF से जो एएसआई स्टेनो की वैकेंसी आई है और जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की वैकेंसी आई है उसके बारे में यहाँ पे डिटेल में चर्चा करेंगे। क्या योग्यता रखी गई है, क्या क्या क्वालिफिकेशन है, कौन कौन अप्लाई कर पाएगा, क्या एज रखा गया, फीस कितना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, सब कुछ यहाँ पे डिटेल में चर्चा करेंगे। अगर आपको शॉर्ट हैंड आती है या टाइपिंग आती है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने इंटर पास कर लिया है, यानी इस साल अगर आपने पास कर लिया है, रिजल्ट आपका डिक्लेयर हो गया है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अपीयरिंग में हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो डिटेल में यहाँ पे चर्चा करेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखना, जिससे जो भी लेटेस्ट वैकेंसी आई स्टेनोग्राफर से रिलेटेड या और भी जो भी लेटेस्ट न्यूज आती है ताकि आप उससे अपडेट रहें। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे अगर हम स्टार्टिंग डेट की बात करें तो ये फॉर्म भरना आपका 9 जून से स्टार्ट हो गया है। फॉर्म भरना 9 जून से फॉर्म भरा रहा है और फॉर्म केवल आपका ऑनलाइन मोड ही स्वीकार किया जाएगा। ठीक है, बाकी किसी मोड से स्वीकार नहीं किया जाएगा, ऑफलाइन वगैरह कुछ नहीं एक्सेप्ट किया जाएगा। केवल आपको ऑनलाइन भरना है और फाइनल सबमिट करने के बाद उसका प्रिंट लेके अपने पास सुरक्षित रख लेना है, कहीं भेजना वेजना नहीं है। ठीक है, यहाँ पे देखिए लिखा गया है detail advertise for the recruitment आप असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, यानी कि जो आपका स्टेनोग्राफर वाले होते हैं, एएसआई स्टेनोग्राफर लेवल 5 होता है इनका, ठीक है, और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल। ठीक है, तो इन दो टाइप के पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। और इसमें आपका चाहे आप सीआरपीएफ का हो, BSF का हो, सीआईएसएफ का हो, सबका एक साथ ही कंबाइंड कराया जा रहा है। और ये कंबाइंड ये नोडल जो बनाया गया है BSF को बनाया गया है, यानी BSF इसको कंडक्ट करवाएगा। ठीक है, तो कैसे आपको अप्लाई करना है आपको पता है कि 9 तारीख से अप्लाई हो रहा है और इसका अंतिम डेट की अंतिम तिथि की बात करें दोस्तों तो 8 जुलाई है। आपको 8 जुलाई का इंतज़ार नहीं करना है। अगर आप योग्यता रखते हैं और आप अप्लाई करने के इच्छुक हैं तो आप इसको फटाफट से अप्लाई करके अपनी तैयारी में लग जाइए। क्या क्या syllabus रखा गया उसके बारे में यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो लास्ट डेट आपको पता हो गया कि 8 जुलाई है। ठीक है, आप पहले अपनी योग्यता चेक कर लीजिए, अगर आप एलिजिबल हैं तभी अप्लाई करिए, किसी के कहने या बताने से अप्लाई मत करिए। पूरा Notification देख लीजिएगा आप। ठीक है, वीडियो में वैसे हम सब चीज़ें यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करेंगे, फिर भी अगर कुछ रह जाता तो आप Notification आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, वहाँ पर आप जाके पूरा विजिट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो आप Steno Guruji सर्च करेंगे टेलीग्राम में तो आप जुड़ जाएंगे उसमें। ठीक है, यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको बता दूं कि इसमें रिक्रूटमेंट प्रोसेस में क्या क्या होगा। ठीक है, तो आपका सबसे पहले पीएसटी होगा, ठीक है, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसके बाद पीईटी होगा, उसके बाद आपका सीबीटी होगा यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ठीक है, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, फिर then medical होगा। ठीक है, then final result हो जाएगा आपका। तो इतने प्रक्रिया से आपको गुजरना पड़ेगा और इसको अप्लाई करने के लिए केवल ऑनलाइन मोड ही फॉर्म अप्लाई होगा, बाकी किसी मोड में अप्लाई नहीं किया जाएगा। ठीक है, ऑफलाइन वगैरह कुछ एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, केवल ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म भरना है। फाइनल सबमिट करने के बाद जब तक आपका फीस नहीं कटेगा तब तक आपको फाइनल सबमिट नहीं होगा। फाइनल सबमिट करने के बाद इसको फॉर्म को प्रिंट लेके आपको अपने पास सुरक्षित रख लेना है डाटा, कहीं भेजना वेजना नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे बता दिया दोस्तों कि आपका पहले सबसे पहले पीएसटी होगा, ठीक है, पीएसटी होगा यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, उसके बाद आपका रिटन एग्जाम यानी कि सीबीटी आएगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट, जैसे आपका आपने एएसआई के लिए अप्लाई किया है तो shorthand टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट देना होगा, और आपने केवल हेड कांस्टेबल के लिए किया है तो टाइपिंग टेस्ट देना होगा, ठीक है। क्या स्पीड मांगी जाएगी उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। और आगे यहाँ पे दोस्तों बढ़ते हैं तो यहाँ पे देख लीजिए वैकेंसी जो है वो ऑल इंडिया बेसिस है, ठीक है, कोई भी अप्लाई कर सकता है। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, अगर आप कैटेगरी का लाभ लेना चाहते हैं तो यहाँ पे जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला लगेगा, ठीक है। दो टाइप के सर्टिफिकेट बनते हैं, एक स्टेट गवर्नमेंट वाला बनता है, एक सेंट्रल वाला बनता है, तो आप लोग सेंट्रल वाला बनवा के रखिएगा और ये सब क्लोजिंग डेट से पहले का आपका बन जाना चाहिए, ठीक है। तो इसको आप देख लीजिएगा। और सर्टिफिकेट आपका जैसे अगर आपने इस साल इंटर किया है, अभी रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, तो जैसे स्कूल खुलेगा जुलाई में आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, तो उसकी चिंता नहीं है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इन्होंने बता दिया कि आपके पास फाइनल रिजल्ट होना चाहिए, बाकी ई एडमिट कार्ड होगा। यहाँ पे दोस्तों अगर हम पे लेवल की बात करें तो दोनों का अलग अलग पे लेवल रखा गया है। यहाँ पे अगर हम बात करें एएसआई स्टेनोग्राफर वाली बात करें, यानी कि जो आपका सब इंस्पेक्टर है उनका लेवल फाइव रहेगा, ठीक है। लेवल फाइव यानी अट्ठाईस सौ ग्रेड पे जो होता है उनका होगा, उनतीस हज़ार दो सौ बेसिक होगी, बाकी टी ए डी ए और जो भी उनका अलाउंसेज मिलते हैं वो सब यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। अगर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की बात करें तो उनका लेवल फोर होगा, यानी कि चौबीस सौ ग्रेड पे का स्टार्टिंग होगा, पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक होगा, बाकी आपका टी ए डी ए और जो भी अलाउंसेज मिलते हैं वो सब यहाँ पे दिया जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> फॉर्म भरते समय आप अपनी वरीयता देख सकते हैं कि आपको पहले CISF में भरना है कि CRPF में भरना है कि BSF में भरना है, जहाँ पे आपको अच्छा लगे आप अपने हिसाब से उसको भर सकते हैं। वैकेंसी की बात करें दोस्तों तो अगर हम टोटल वैकेंसी की बात करें तो कुल 1526 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई, जिसमें आपका दोनों है, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल भी है और एएसआई स्टेनो भी है। तो एएसआई स्टेनो की 243 भर्ती है, ठीक है, 243 वैकेंसी है, और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए बारह सौ तिरासी है। जिनको शॉर्ट हैंड आती है वो लोग हेड का एएसआई स्टेनो की भी अप्लाई कर सकते हैं और हेड कांस्टेबल की भी अप्लाई कर सकते हैं। और जिनको शॉर्ट हैंड नहीं आती है, स्टेनो नहीं आती है, ठीक है, तो वो केवल आपका जो है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे किस डिपार्टमेंट में, यानी कि BSF में, CISF में, ITBP में, एसएसबी में कहाँ पे कितनी वैकेंसी है वो भी यहाँ पे डिटेल में दिया गया है, और सेंटर भी आपके हिसाब से आपके स्टेट में मिल जाएगा, ठीक है। तो वैकेंसी यहाँ पे पूरी आप देख सकते हैं। तो बाकी रिजर्व रिजर्वेशन वगैरह भी यहाँ पे दिया गया है कि किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, अगर हम एज रिलैक्सेशन एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज रिलैक्सेशन आपको कैटेगरी वाइज यहाँ पे मिलेगा। एस सी एस टी को पाँच साल, ओबीसी का तीन साल, एक्स सर्विसमैन को तीन साल, बाकी यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट है तो उनको तीन साल, ओबीसी वगैरह वगैरह जो भी है यहाँ पे डिटेल में दिया गया है। बाकी मिनिमम जो एज है आपका वो अट्ठारह साल है, मैक्सिमम पच्चीस साल, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको कितने से काउंट करा जाएगा, ठीक है। एक आठ दो हज़ार चौबीस से आपका एज काउंट किया जाएगा, तो मिनिमम एक आठ दो हज़ार चौबीस को आपको अट्ठारह साल होना है, ठीक है, और पच्चीस से ज़्यादा नहीं होना। अगर जनरल में है, अगर कैटेगरी में है तो आपको आरक्षण का लाभ यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, आप किस कैटेगरी में है इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों, वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर होगा लेकिन पूरी जानकारी आपको मिलेगी यहाँ पे। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ दिया गया कि क्या-क्या आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ये एक सर्विसमैन के लिए दिया गया है। ठीक है, बाकी यहाँ पे प्रोसेस ऑफ सर्टिफिकेट फॉर्मेट भी दिया गया है कि किस फॉर्मेट में सर्टिफिकेट होना चाहिए। ठीक है, और एक चीज़ बता दूँ, अगर आप पहले से किसी जॉब में हैं तो आप अपने डिपार्टमेंटल को डिपार्टमेंट को सूचित कर देंगे कि हम ये फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, ताकि फाइनल सिलेक्शन के टाइम या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको एनओसी मिल जाए। ठीक है, तो उनको बता के रखना है, यानी उनसे परमिशन लेके रखना है। ठीक है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपका सीनियर सेकेंडरी यानी कि टेन प्लस टू आपके पास होना चाहिए। टेन प्लस टू आपने पास कर लिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, और बाकी कुछ नहीं चाहिए यहाँ पे। ठीक है, उसके अलावा हायर डिग्री है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, टेन प्लस टू आपके पास होना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। और आपको शॉर्ट हैंड आती है तो एएसआई में कर सकते हैं, शॉर्ट हैंड नहीं आती तो टाइपिंग आती है तो आप हेड कांस्टेबल वाला कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है, आपको वेबसाइट पे जाना है। ठीक है, R E C T T dot B S F dot G O V dot in पर जाके वहाँ पे स्टेप बाय पहले आपको ओ टी आर करना पड़ेगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद स्टेज टू स्टेज थ्री करके फिर फाइनल सबमिट करके फिर फीस पेमेंट करेंगे, फाइनल सबमिट करेंगे, देन पेमेंट कर पाएंगे। ठीक है, क्लोजिंग डेट आपका आठ जुलाई है, तो आठ जुलाई का आपको इंतज़ार नहीं करना है। ठीक है, अगर हम फीस की बात करें तो फीस आपको यहाँ पे सौ रुपया देना होगा। ठीक है, मात्र सौ रुपये का फीस रखा गया है। बाकी ये जनरल और ओबीसी के लिए रखा गया है, बाकी वोमेन एससी एसटी के लिए कोई फीस नहीं रखा गया है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो अगर आप इच्छुक हैं तो फटाफट से अप्लाई करके अपनी तैयारी में जुट जाइए। सिलेबस की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे उससे पहले मैं बता दूं कि यहाँ पे जो सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन है वो देखिए, आप किस स्टेट में अपना सेंटर लेना चाहते हैं तो वो सेंटर आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। जिस स्टेट में आपको नज़दीक हो, जहाँ पे आपको सुविधा हो, उस हिसाब से आप इसको चॉइस भर सकते हैं। ठीक है, बाकी पोस्ट भर, भरते समय वरीयता भी यहाँ पे देखिए कि कहाँ कहाँ का रोल नंबर किस डिजिट से स्टार्ट होगा, तो ये भी दिया गया है, इसको भी आप देख सकते हैं। ठीक है, बाकी यहाँ पे देखिए सिलेबस इन्होंने दे दिया है। सिलेबस में आपका जो है पहले तो पीईटी और पीएसटी देख लीजिए। पीएसटी में आपका यहाँ पे तीन फेज होंगे। ठीक है, फेज वन पीएसटी होगा आपका, फेज टू आपका सीबीटी और फेज थ्री जो है आपका स्किल होगा। ठीक है, तो पीएसटी में देखिए यहाँ पे हाइट वगैरह भी है। ठीक है, हाइट वगैरह अगर आपका है तो आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। अगर हम जनरल हाइट हाइट काउंट करें तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। ठीक है, चेस्ट जो है आपका सतहत्तर और पाँच सेंटीमीटर फुलाना है। बाकी कैटेगरी वाई में एक सौ बासठ चल जाएगा। ठीक है, इसको आप देख सकते हैं। और बाकी अगर आप कहीं और से बिलोंग करते हैं, जैसे पहाड़ी क्षेत्रों से, हिमाचल प्रदेश, आसाम यहाँ से करते हैं तो एक सौ बासठ चल जाएगा, ठीक है। महिला कैंडिडेट के लिए एक सौ पचपन चल जाएगा, इसको आप देख सकते हैं। और यहाँ पे वेटेज आपकी हाइट के हिसाब से होगा। पीटी में दोस्तों आपको बता दूं कि आ, मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर 6 मिनट में आपको रनिंग करना है, दौड़ना है, ठीक है। वहीं फीमेल कैंडिडेट के लिए 800 मीटर 4 मिनट में दौड़ना है, ठीक है। ये आपका पीटी में आएगा, ठीक है। तो इसको भी आपको थोड़ा सा बरकरार रखना है, मेंटेन रखना है स्किल के साथ साथ। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपका हिंदी या इंग्लिश ये ऑप्शनल रहेगा, चाहे आप हिंदी दीजिए चाहे आप इंग्लिश दीजिए, जिस वाले क्वेश्चन पेपर में आपको अच्छे पकड़ो उसको आप कर सकते हैं, ठीक है। पेपर आपका दोनों लैंग्वेज में होगा, हिंदी में रहेगा और इंग्लिश में रहेगा, बोथ लैंग्वेज में होगा, इसके अलावा कोई लैंग्वेज नहीं होगा। और syllabus की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपका जनरल इंटेलिजेंस रहेगा, हिंदी या इंग्लिश के अलावा जनरल इंटेलिजेंस रहेगा, न्यूमेरिकल यानी मैथ रहेगा, क्लरिकल एप्टीट्यूड रहेगा और कंप्यूटर रहेगा, ठीक है। बीस बीस क्वेश्चन रहेंगे सबके। तो यहाँ पे एक घंटा चालीस मिनट का आपको समय दिया जाएगा, सौ नंबर के होंगे, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं, सौ नंबर में आपको चालीस नंबर कम से कम लाना, चालीस और पैंतालीस नंबर कम से कम लाना क्वालिफाई होने के लिए। बाकी जो सीट आपका सीट का तीस गुना जो है वो अगले स्टेज के लिए क्वालिफाई कराएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने पैंतालीस परसेंट नंबर ला दिया तो आप अगले स्टेज के लिए सेलेक्ट हो गए, ऐसा नहीं है। वो सीट के हिसाब से जो है उसका तीस गुना ही यहाँ पे क्वालिफाई कराए जाएंगे, ठीक है। तो इसको आप देख सकते हैं। बाकी syllabus भी यहाँ पे डिटेल में दिया गया है कि कहाँ पे क्या-क्या क्वेश्चन पूछेंगे। जैसे हिंदी हिंदी भाषी के लिए अगर आप हिंदी सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे हिंदी दीजिएगा। और शॉर्ट हैंड में फॉर्म भरते समय एक बात और ध्यान दीजिएगा कि अगर आपको हिंदी में स्किल टेस्ट देना है तो हिंदी वाला चूज करिएगा, इंग्लिश में देना है तो इंग्लिश वाला चूज करिएगा, ठीक है। बाद में आप चेंज नहीं कर पाएंगे तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। जनरल इंटेलिजेंस का syllabus दिया गया है, सबका न्यूमेरिकल में क्या क्या पूछा जाएगा ये syllabus यहाँ पे पूरा दिया गया है। स्किल टेस्ट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे दस मिनट का आपका स्किल होगा, ठीक है। दस मिनट का shorthand टेस्ट बोला जाएगा, dictation बोला जाएगा, जो कि अस्सी शब्द प्रति मिनट की स्पीड से रहेगा। वहीं इसको ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसक्राइब करने के लिए पचास मिनट मिलेगा इंग्लिश वालों के लिए, और जो हिंदी में दे रहे हैं उनके लिए पैंसठ मिनट का समय दिया जाएगा। और ये कंप्यूटर पे करना पड़ेगा। और हिंदी वालों के लिए मंगल फांट दिया जाएगा। अब मंगल फांट में ये इंस्क्रिप्ट देंगे या गेल देंगे, इन्होंने मेंशन नहीं किया है, फिर भी आप मंगल इंस्क्रिप्ट और गेल दोनों में जिस पे भी करते हैं करते रहिएगा, ठीक है। मंगल इन्होंने लिखा, मंगल में तो कई सारे लेयर आते हैं, आप कौन सा देंगे ये बाद में देखा जाएगा कि क्या दे सकते हैं। वैसे जनरली अभी तक तो गेल देते थे, लेकिन मंगल में इंस्क्रिप्ट भी है तो इंस्क्रिप्ट भी आपको मिलेगा। तो आप इंस्क्रिप्ट पे करते हैं तो इंस्क्रिप्ट पे करते रहिएगा, कोई इशू नहीं है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और यहाँ पे बता दूं कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए जो टाइपिंग होगा आ, उनका आपका अगर आप इंग्लिश में देते हैं तो पैंतीस की स्पीड से, हिंदी में देते हैं तो तीस शब्द प्रति मिनट की स्पीड से टाइपिंग टेस्ट देना होगा। वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि दस मिनट का टेस्ट होगा। तो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कौन से में देना चाहते हैं, कौन से लैंग्वेज में, हिंदी में या इंग्लिश में, ठीक है। यहाँ पे देखिए सोलह सोलहवें कॉलम में वन पॉइंट थ्री में दिया गया skill test in Hindi shall be conducted only in Mangal font, ठीक है। अब मंगल फॉन्ट में कई सारे आते हैं, इन्होंने कन्फ्यूजन क्रिएट कर रखा है, फिर भी आपको कोई दिक्कत नहीं। पाँच परसेंट गलतियाँ आपकी माफ़ होंगी, पाँच परसेंट से ज़्यादा होगा तो आप बाहर हो जाएंगे, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। दस मिनट का आपका dictation होगा, ट्रांसक्रिप्शन करने के लिए अलग अलग समय दिया जाएगा, ठीक है। बाकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको सारे डॉक्यूमेंट ओरिजिनल और कॉपी उसका आपको देना होगा, ठीक है। और एग्ज़ाम देते समय आपको कोई भी आई आईडी लेके आना होगा, ये तो आपको पता है। मैट्रिकुलेशन और आप फॉर्म भरते समय वही चीज़ भरिएगा, नाम वगैरह जो आपके हाई स्कूल के सर्टिफिकेट में है, ठीक है। जो स्पेलिंग हाई स्कूल के सर्टिफिकेट में वही भरिएगा, नहीं बाद में आपको दिक्कत होगी, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको कुछ मन में डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। I hope कि सब कुछ समझ गए होंगे, फिर भी आपके मन में कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी यहाँ पे मैंने सब कुछ बता दिया है और यहाँ पे नंबर दिया गया है, आप अगर आपको कुछ डाउट है तो वहाँ पे कॉल करके भी बात कर सकते हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन मैंने बता दिया है कि पहले आपका पीएसटी होगा, पी पीईटी होगा, सीबीटी होगा, स्किल टेस्ट होगा, देन मेडिकल होगा। यहाँ पे देखिए उन्होंने लिखा है कि पैंतालीस परसेंट ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए नंबर लाना ज़रूरी है और चालीस परसेंट जो है एस सी एस टी के लिए नंबर लाना ज़रूरी है क्वालिफाई होने के लिए। बाकी वैकेंसी का तीस गुना यहाँ पे क्वालिफाई कराएंगे, ठीक है। फाइनल मेरिट जो उनका फाइनल बनेगा वो उस पर बनाएंगे। फिलहाल यही थी इंपॉर्टेंट जानकारी। बाकी उम्मीद है कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय। Thanks for watching. जय हिंद, जय।